हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Jobs Today यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है बिहार दरोगा भर्ती 2020 की जो नई आई है उसकी न्यू सिलेबस को लेके। जी हाँ दोस्तों, न्यू सिलेबस 2020 की यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं, जो कि बिहार SI और सार्जेंट की जो भर्ती आई है, नई भर्ती 2020 की, उसकी न्यू सिलेबस। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे, साथ में यहाँ पे जानेंगे कि 600 नंबर का यहाँ पे होगा लिखित परीक्षा, और यहाँ पे अब कौन-कौन से परीक्षा होंगे, यहाँ पे निगेटिव मार्किंग है या नहीं, 2020 की जो नई वैकेंसी आई है, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में फुल डिटेल में जानेंगे। तो प्लीज़ दोस्तों आगे बढ़े उससे पहले आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मैंने इसके ऊपर जो एक फुल डिटेल में वीडियो बनाई है, जो कि मैंने आपको इस तरह से जो है वहाँ पे आपको दिख जाएगा। वैसे मैंने इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ जाके जो है इसे देख सकते हैं, जो कि पूरी डिटेल यहाँ पे बताई गई है। Application fees, age, education qualification और ओबीसी का एज कितना है इसमें इस बार की दी गई है। और यहाँ पे जो है एग्ज़ाम डेट के बारे में टोटल पोस्ट जो है 2213 है। आपको मैं थोड़ी सी यहाँ पे डेट के बारे में पहले बता दूँ, इसकी जो ओपनिंग करने की जो डेट है, ऑनलाइन स्टार्ट जो होगी वह 16 अगस्त 2020 से, यानी कि आज ही से जो है वह स्टार्ट हो चुकी है। तो आप लोग जाके अप्लाई भी कर सकते हैं। उससे पहले आप लोग दोनों वीडियो ज़रूर देख लें, क्योंकि आपके मन में अगर कोई सा भी डाउट हो तो ये इस दोनों वीडियो से देखने के बाद आपके मन का डाउट जो भी होगा वो निकल जाएगा। तो चलिए आपको लेके चलते हैं इसकी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बी पी डबल एस सी की जो है यहाँ पे ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन दी गई थी बिहार SI के लिए, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे सारी जानकारी मैंने वैसे अगले वाले वीडियो में दे रखा है, तो आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। मैं एक बार इसकी इम्पोर्टेंट डेट के बारे में बता दूं, जो कि 16/8/2020 यानी कि 16 हाँ अगस्त रविवार से लेके जो है वह 24 सितंबर गुरुवार तक जो है ये अप्लाई होगी। और यहाँ पे जैसे कि मैंने सारे कुछ बता दिया, तो आप लोग वहाँ पे जाके देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग सबसे पहले बात करेंगे सिलेबस के बारे में। जो सिलेबस जो है, नई सिलेबस क्या है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं कहा गया कि लिखित प्रतियोगिता परीक्षा जो है यानी कि रिटन एग्जाम जो होगी वह आयोग द्वारा सभी अभ्यर्थियों के लिए संयुक्त लिखित प्रतियोगिता परीक्षा जो है आयोजित की जाएगी। यानी कि आयोग के द्वारा जो है सभी स्टूडेंटों को जो है एक ही बार यहाँ पे जो है वह लिखित परीक्षा के लिए जो है बुलाया जाएगा। ठीक है, उसका लिखित परीक्षा दो चरणों में होगी। जी हाँ दोस्तों, दो चरणों में आपकी लिखित परीक्षा होगी। पहला एक प्रारंभिक, एक जो है मुख्य परीक्षा, यानी कि एक प्री और एक मेंस परीक्षा आपकी होगी, जो दोनों जो है रिटर्न यहाँ पे होने वाली है। ठीक है, तो आपको पता चल गया कि कितने यहाँ पे जो है रिटर्न एग्जाम होगी। लेकिन और भी ट्विस्ट है इस वीडियो में, आप लोग देखते रहिए। लिखित परीक्षा के सभी पत्र जो है वह बहुविकल्पीय होंगे, यानी कि ऑप्शन वाइज यहाँ पे जो है वह क्वेश्चन होगी। एक क्वेश्चन का जो है 4 या 5 ऑप्शन दिया रहेगा, इस तरह से क्वेश्चन होगी। आरंभिक परीक्षा जो है यानी कि प्री जो होगी आपकी, वह प्रारंभिक परीक्षा में जो है वह 200 अंकों का एक पत्र होगा। जी हाँ दोस्तों, 200 अंकों का जो है एक पत्र होगा, यानी कि एक क्वेश्चन आंसर, एक जो है आंसर सीट होगी, सॉरी क्वेश्चन सीट होगी। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कहा गया कि प्रश्नों की कुल संख्या हंड्रेड होगी और जो है यहाँ पे एवं परीक्षा की अवधि जो है दो घंटे की होगी। तो मैं आपको यहाँ पे साफ साफ बता दूँ कि 200 अंकों की प्रारंभिक परीक्षा होगी, ठीक है, प्री एग्ज़ाम होगी, जिसमें आपको क्वेश्चन जो है नंबर ऑफ क्वेश्चन वो हंड्रेड होंगे और ये दो घंटे का समय दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा 120 मिनट का यहाँ पे समय दिया जाएगा। उसके बाद कहा गया कि उक्त पत्र में जो है सामान्य ज्ञान एवं जो है समसामयिक मुद्दे से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि सारे जो है यहाँ पे आपको जो सामान्य ज्ञान और जितने भी जीके और जीएस जो भी होगी सारी यहाँ पे मिलेगी आपको, और करंट अफेयर कुछ इंटरनेशनल होगी, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। और यहाँ पे जो है मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि पिछले वाले जो वैकेंसी आई थी उसमें दो क्वेश्चन जो है वो मैथ की भी थी, तो वो मैं आपको बता देना चाहूँगा। वैसे क्वेश्चन की जो यहाँ पे एक वीडियो आएगी तो आप लोग प्रॉपर उसी पे डिपेंड होंगे, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा कि पिछले जो है वह जब वैकेंसी आई थी तो उसमें जो रिटन एग्ज़ाम ली गई थी प्री की, तो उसमें जो है वो किस तरह का क्वेश्चन आया था वो मैं आपको बहुत जल्द जो है वीडियो के माध्यम से चैनल पे देने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो कहा गया है दोस्तों देख सकते हैं कि 30% से अंक जो है प्राप्त कर नीचे प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को यहाँ पे जो है असफल घोषित कर दिया जाएगा और प्रारंभिक जो है वो परीक्षा में जो है प्राप्त अंकों के आधार पर रिक्तियों के जो है 20 गुना, जी हाँ दोस्तों, जो आपका पहला एग्ज़ाम होगा उसमें सबसे पहले तो आपका कट ऑफ एक जो है वो अलग बनेगा। ये 30% बस दिखावा के लिए है, आपका कट ऑफ एक जो है अलग तरह से बनता है, वो आपको मैं आगे चल के बताऊंगा। और यहाँ पे कहा गया जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे पास होंगे, ठीक है, तो उनमें से जो है यहाँ पे जो है आपको 20 गुना, यानी कि जितनी वैकेंसी है उसकी 20 गुना जो है यहाँ पे आपको जो है वो अभ्यर्थियों को सिलेक्ट किया जाएगा अगले चरणों के लिए, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद कहा गया मुख्य परीक्षा, यानी कि जो मेंस परीक्षा को उसके लिए यहाँ पे कहा गया है कि प्रारंभिक परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में जो है और सम्मिलित होने का अवसर प्रदान किया जाएगा। मुख्य परीक्षा में जो है दो पत्र होंगे, ठीक है, आपको बता दूं मुख्य परीक्षा में जो है वह दो कॉपी होगी यहाँ पे, और ये कौन कौन से अलग अलग एग्जाम होंगे इसमें जो है वो देख लीजिए क्या कहा गया कि प्रथम पत्र में जो है आपको 200 अंकों का सामान्य हिंदी से सिर्फ जो है क्वेश्चन होंगे, जिसमें आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा और टोटल प्रश्न जो है वह 100 होगा, ठीक है, 100 होगा नंबर ऑफ क्वेश्चन, और प्रत्येक क्वेश्चन जो होगा दो अंकों का होगा यहाँ पे, और समय आपको जो है वह दो घंटे दिए जाएंगे, यानी कि 120 मिनट आपको इसके लिए भी दिया जाएगा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे कहा गया है कि न्यूनतम अर्हता जो है 30%, ये सिर्फ एक जो है वह क्वालिफाइड है, इसका जो अंक आपको वह आपके मेरिट में नहीं जुड़ता है, इसलिए आप सिर्फ इसे पास कर सकते हैं, 30% अंक लागे, ठीक है। आप 100 में जो से जो है वह 30% अगर लाते हैं, ठीक है, 30 क्वेश्चन का अगर सही आंसर आप देते हैं तो आप यहाँ पे पास हो जाएंगे, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और कहा गया कि अनिवार्य होगा।
जो तीस प्रतिशत जो है अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, अन्यथा उन्हें जो है अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिए क्या कहा गया कि सामान्य हिंदी पत्र का जो है प्राप्तांक मेधा सूची में जो है नहीं जोड़ा जाएगा, जैसे कि मैंने बताया आपको मेधा सूची में नहीं जोड़ा जाएगा। उसके बाद यहाँ कहा गया है कि द्वितीय पत्र सामान्य अध्ययन का होगा, ठीक है। आपका जो दूसरा पत्र जो होगा, जो आपका मेंस में मैंने जैसे बताया था कि आपका दो एग्जाम होगा, पहला तो एक जो है हिंदी जो है सामान्य हिंदी से टोटल क्वेश्चन होंगे जिसका आपको अंक जो है मेधा सूची में नहीं जुड़ेगा। दूसरा पेपर जो होगा आपका, ठीक है, उसमें यहाँ पे कहा गया है कि सामान्य विज्ञान, नागरिक शास्त्र, भारतीय इतिहास और भारतीय जो है भूगोल एवं गणित एवं मानसिक योग्यता यानी कि जो आपकी रीजनिंग हो उससे जांच से संबंधित होंगे, ठीक है। द्वितीय पत्र का जो है पूर्णांक 200 अंकों का होगा, ठीक है। द्वितीय पत्र जो होगा उसमें भी आपको 200 अंक का होगा, यानी कि 200 नंबर का एग्जाम होगा, जिसमें आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन यानी कि टोटल क्वेश्चनों की संख्या 100 होगी और इसमें भी आपको जो है वो दो घंटे का समय दिया जाएगा। तो आपको कितना यहाँ पे टोटल मैंने जैसे बताया कि 600 अंकों का यहाँ पे आपका जो है वो एग्ज़ाम होगा, ठीक है। तो इसी तरह आप लोग देख सकते हैं, एक तो प्री का यहाँ पे 200 का हो गया, मेंस में आपको 400 का होगा, ठीक है, जिसमें से 200 आपको क्वालिफाई सिर्फ करना है और यहाँ पे जो है 200 आपको जो है इसी के आधार पे और आपकी जो है वह मेंस की और प्री वाली जो 200 अंकों की होगी परीक्षा उसकी और फिजिकल के आधार पे यहाँ पे आपकी जो है सूचना जो आपकी मेधा सूची में उसका नंबर जुड़ेगा, ठीक है। कहा गया है उसके बाद यहाँ पे दोनों चरणों की जो है परीक्षा में प्रत्येक जो है यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया था कि आगे ही वीडियो में कि इसमें निगेटिव मार्किंग है या नहीं, तो मैं दोस्तों आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि इसमें निगेटिव मार्किंग है, ठीक है। कहा गया है यहाँ पे देख सकते हैं कि दोनों चरणों की जो है वह परीक्षा में प्रत्येक गलत उत्तर के लिए आपको जो है वह जीरो दशमलव दो अंक जो है काट लिए जाएंगे, यानी कि आपको जो है वह पाँच गलतियाँ जब होगी, ठीक है, तो आपकी जो है वह एक अंक कट लिए जाएंगे, आप लोग ध्यान रखिएगा। तो जीरो पॉइंट दो अंक जो है यहाँ पे बोला गया है काटा जाएगा। उत्तर पुस्तिका जो है दो प्रति जो दो प्रतियों में होगा, जिसकी जो है एक प्रति आयोग के पास सुरक्षित रखी जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि आपको फिजिकल के लिए कितने स्टूडेंटों को यहाँ पे चयनित किया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कहा गया कि मुख्य परीक्षा के आधार पर जो है वह रिक्तियों के छः गुना अभ्यर्थियों का जो है चयन किया जाएगा जो शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए, ठीक है। तो ये जानकारी आप लोग को मिल चुकी है, आपको सारे डाउट यहाँ पे क्लियर हो चुके हैं। अगर आपका कोई भी डाउट यहाँ पे रहता है तो आप कमेंट जरूर करें और हमसे जितना हो सके हम आपकी हेल्प करेंगे। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।